वावा, कितने प्यारी लग रही है मेरी बहु, किसी की नजर ना लगे, आओ बहु, आओ, तुम्हारे घर में स्वागत है, थैंक यू माजी, सच, तुम्हें बहु बना कर मेरा सपना पूरा हो गया, मेरा बहुत मन्था कि मैं अपने बेटे आकाश के लिए एक सुन्दर सी ब बहु, गौरवी की भर-भर कर तारिफ ही किये जा रही थी, तभी ग्रेप्रवेश के फंक्षन में आई एक ओरत ने केतकी से कहा, मानना पड़ेगा केतकी, नई बहु का स्वाल गत करना तो कोई तुम से सीखे, पूरा एक फंक्षन ही रख दिया ग्रेप्रवेश का, वाव वावा, लेकिन ऐसा सब कुछ तुमने काजल के लिए तो नहीं किया था, है ना? केतकी ने उस औरत की बात को अंसुना कर दिया और फिर जोर से बोली, अरे, कोई आरती तो लेकर आओ, मैं आ गई माजी, मैं उतारती हूँ अपनी प्यारी देवरानी की आरती, नहीं नहीं, मुझे दे, तेरी काली छाया, इस बेचारी दूट सी बच्ची पर नहीं पढ़ने दूगी, मैं। इंसान की सीरत पर उसकी सूरत भारी पढ़ी जाती है, काजल के साथ भी ऐसा ही हो रहा था, आओ गौरवी, मैं तुम्हें पूरा घर दिखाती हूँ, जी माजी, इधर रसोई है, इसके ठीक सामने बातरूम और ये गैस्ट रूम है, और उदर उपर क्या है माजी? वो, वो तेरे जेट का कमरा है, जेट जी का मतलब? वो उस कमरे में अकेले रहते हैं क्या? नहीं, वो कलमुही भी तो रहती है उसके साथ, जैसे ही कमरे से बाहर निकलती है, पूरे घर में अंधेरा हो जाता है, एक्दम डामर है डामर. क्या माजी, आप भी बड़ी कमाल की बाते करती हैं? गौर्वी आते ही समझ गई थी कि उसकी सास उसकी जिठानी से कितनी नफरत करती थी, और इस साग में उसे घी कैसे डालना है, ये भी वो अच्छे से जानती थी. केत की और गौर्वी आपस में बाते करी रहे थे, कि तभी अपने कमरे से काजल ने गौर्वी को आवाज दी, अरे गौर्वी, आओ, उपर आओ, जाओ, देखाओ उपर भी, पर ज़रा दूर ही रहना उसकल मुही से. केत की मुह बना कर वहाँ से चली गई, और गौर्वी फिर उपर काजल के कमरे में पहुँची, आजाओ, गौर्वी, अब यहाँ बैठो, हम, वैसे भाबी, आप दोनों की लव मैरिज है क्या? हाँ, पर तुम्हें कैसे पता? वो बस आपको देखकर अंदाजा लगाया मैं लेकिन उसका पती विकास सबसे अलग था, वो उससे बहुत प्यार करता था और इसलिए उसने सब के खिलाव जाकर काजल से शादी की थी, लेकिन शादी के तीन सालों के बाद भी काजल की सास केत की ने उसे दिल से नहीं अपनाया था, अरे काजल, दाल चढ़ा दी क्या? नहीं माजी बस अभी जाई रहे हो, उफ एक तो काली उपर से एक नंबर की आलसी, कोई काम समय से नहीं होता इससे, केतकी के बाद सुनकर पासी खड़ी गौरवी हसने लगी, वो तयार होकर घर से बाहर जा रही थी, ये देखकर केतकी ने उससे पूछा, कहीं जा रही हो गौरवी, हाँ माजी जरा पार्लर होकर आती हो, हाँ, अच्छा-च्छा, ठीक है जाओ, पर जल्दी आना, जी माजी, गौरवी को घर का कोई काम नहीं आता था, वो तो सारा दिन बस खुद कोई सवारती रहती थी, दूसरी तरफ काजल घर के सारे काम बहुत अच्छे से क लेकिन फिर भी केतकी का दिल जीतना उसके लिए लगभग नामुम्किन ही था, ऐसा इसले भी था क्योंकि गौरवी को जब भी मौका मिलता, वो काजल के खिलाफ अपनी सास के कान भरती रहती, जिसका सर केतकी के व्यवहार में साव दिखता, चलो सबजी तो बन गई, पहल इसी को तो और पकना है भी, इतना कहकर गौरवी ने सबजी की गैस फिर से जला दी और तेज फ्रेम छोड़ कर वापस अपने कमरे में चली गई, हुआ ये कि काजल के वापस आने से पहले ही सारी सबजी जल कर काली हो गई और पूरे घर में धुमा फैल गया, आयाय, ये क् अरी कहां मर गई करम जली, शोर सुनकर काजल फॉरन छट से उतर कर आई, जहां केट की गुस्से से उबल रही थी, माजी ये कैसे हुआ, मैं तो गैस बंद करके गई थी, अच्छा, और भूत आकर चला गए गैस, वैसे तेरे होते हुए भूत कहां से आएंगे, वो तो कर दी पिल्कुल अपनी शकल की तरह, मा बस करो, गल्दी इंसान से ही होती है, और काजल भी एक इंसान है, तू चुप रहे विकास, बस तेरी जित के आगे मैंने इस गलमुही को इस घर में आने दिया, मैं ही जानती हूँ कैसे बरदाश्ट कर रहे हूं इसे मैं, बस करो मा ठीक है, अब यहां किसी को कुछ बरदाश्ट करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि मैं और काजल अब यहां नहीं रहेंगे। क्योंने क्यों नहीं बनाया, ओहो मा जी, मैंने आज ही मैनी क्योर करवाय, फिर कैसे बनाती खाना, इतना कहकर गौरवी अपने कमरे में चली गई, काजल के जाने के बाद सही केतकी की पूरी ग्रिहस्ती बिगड़ने लगी थी, क्योंकि गौरवी तो कुछ करती नहीं थी, उपर से अब वो बत्तमीजी पर भी उतर आई थी, गौरवी जरा चार ले आना, क्या मा जी, आप अभी इतनी भी बूड़ी नहीं हुई हो कि खुद से अचार भी ना ले सको, मैं आपकी नौकर नहीं हूँ, उस दिन पहली बार केतकी को काजल की याद आई और उसे अपनी क्या करना है, वो फॉरण विकास और काजल के घर पहुची और फिर, अरे मा जी, आप, आए, आए ना, सुनिए, जल्दी आए, देखिए, कौन आया हमसे मिलने, मैं तुमसे मिलने नहीं, बल्कि तुम दोनों को वापस घर ले जाने आई हूँ, बेटा, लेकिन मा जी, मैं, क्या हुआ, सब ठीक तो है ना, कुछ ठीक नहीं है, बेटा, ना हमारा घर और ना मैं, इतना केकर केतकी वहीं बेहोश हो गई, और फिर कुछ दिनों के बाद, क्यों रे केतकी, अब ये क्या सूजी तुझे, एक ही बहु का दूसरी बार करी प्रवेश, दूसरी बार नहीं पहली बार इस घर में भी और मेरे दिल में भी हमें पार्टी कर रहे हैं हम सब, इतने पैसे तो वहां का वेटर टिप में ले जाता है, पायल तुझे पता है कि इन सो रुपयों को कमाने के लिए तेरे पापा को कितनी मेहनत करनी पड़ती है, बेटा हमें उतना ही खर्च करना चाहिए जितनी हमारी चादर हो, मुझे पत हैंगे, पापा को 30 रुपय भी कमाने में मेहनत लगती होगी ना, ये क्या बात हुई पायल, ये तो सरासरबत तमीजी है, जोती अपनी बात पूरी कर पाती, उससे पहले ही पायल पैर पटकते हुए वहां से चली गई, ये कहानी इसी लड़की पायल और उसकी मा जोती की ह जोती के पती का नाम अजय था और उन दोनों की एक लौती बेटी थी पायल, अजय एक कार्मैकेनिक था, जोती और अजय में अच्छी बनती थी लेकिन इनकी बेटी पायल, उसके मिजाज सरा अलग थे, उस दिन अपनी मा से नाराज होकर जब वो अपने कॉलेज पैदल ही जाने लगी, तभी रास्ते में उसके पास एक बड़ी सी गाड़ी आकर रुखी, ओ हाई, पायल, कैसी हो, सॉरी, मैंने आपको पैचाना ने, अरे, मैं तुम्हारा सीनियर, विकास, बीएसी फाइनल येर, हम मिले थे ना उस दिन, कॉलेज लैब में, ओ हाँ, अब याद आ अरे, घबराओ मत, आजाओ, मेरे साथ तुम्हें कोई खतरा नहीं है, काफी देर सी धूप में पैदल चल कर ठक चुकी पायल मना नहीं कर सकी, और विकास के साथ उसकी कार में बैट गई और फिर, ओ, नाइस कार, थैंक्स, पिछले में नहीं ली है, वाउ, इसका इंटीरि कार में बैटी थी, वो मन ही मन सोचने लगी, कि अमीरी में कितना मजा है, साथ ही वो अपनी किस्मत को भी कोस रही थी, जब तक पायल ये बाते सोच रही थी, तब तक कॉलेज आ गया, आपना, मुझे यहीं बाहर चोड़ दीजे, क्यों क्या हुआ, अंदर चलते ना, विक कि यह हो तो ऐसी यार, रोज इसकी काड़ी से नहीं लड़की उतरती है, देखना अब इसको भी गुमाएगा फिर आएगा, और फिर छोड़ देगा, सही बोला भाई, पर यह लड़कियां भी कम नहीं है, विकास के पैसो पर एश करने में कोई कसर नहीं छोड़ती है, हैं यह दोनों लड़की जो विकास के बारे में बात कर रहे थे, वो विकास की क्लास में ही पढ़ते थे, और विकास को अच्छे से जानते थे, लेकिन इन सब बात उसे अंजान पायल तो हैंडसम और रईस विकास की दिवानी हो चली थी, अब हर रोज ही विकास पायल को कार और अयाश लड़का था वो सिर्फ अपने करोड़ पती पिता के पैसो पर मौच करता था एक दिन विकास की कार पंचर हो गई और विकास ने जिस दुकान के बाहर गाड़ी लगाई वो पायल के पापा की दुकान थी उन्होंने जैसे ही पायल को विकास के साथ उसकी गाड़ी में देखा तो फॉरन पायल पर भड़कते हुए बोले पायल तुम इस गाड़ी में क्या कर रही हो और ये लड़का कौन है पापा वो ये मेरे दोस्त है मुझे घर छोड़ने जा रहे थे तब ही हमारी मतलब इनकी गाड़ी पंचर हो गई पॉरन उत्रो गाड़ी से और अंदर जाकर बैठो मैं तुम्हें घर छोड़कर आऊँगा पर पापा सुनाई नहीं दिया एक बार में आपकी गाड़ी का पंचर लग गया है तो अब आप जा सकते है इसके बाद अजय अपने स्कूटर पर पाइल को लेकर घर पहुचे और फिर ज्योती को सारी बाद बताई पाइल सच सच बता क्या चल रहा है ये सब आप लोगों को ना बस तिल का ताड़ बनाना ही आता है वो मेरे सीनियर है जिनके सामने पापा ने मेरी इज़त की वाट लगा दी पता नहीं क्या सोच रहे होंगे वो मेरे बारे में काश उन्हें पता ही नहीं चलता कि मैं एक पंचर बनाने वाले की बेटी हूँ पता नहीं ये सब जानने के बाद वो मुझसे बात भी करेंगा नहीं पायल तुम उस लड़के के बारे में कुछ नहीं जानती वो आए दिन आता है मेरे पास अपनी गाड़ी सुधरवाने आए दिन शराब के नशे में अपनी गाड़ी ठोकता फिरता है और तो और हर बार उसकी गाड़ी से एक अलग लड़की उतरती है हाँ तो क्या हुआ वो अमीर है, स्टाइलिश है तो उसकी दोस्त तो होंगी न पायल तुम उस अयाश और फरीभी के लिए हमसे बहस कर रही हो पापा हर पैसे वाला आयाश नहीं होता, विकास ऐसे नहीं है मैं उनसे बहुत प्यार करती हूँ और मुझे पूरा विश्वास है कि उनके दिल में भी मेरे लिए ऐसी ही फिलिंग है आपको पते इस दुन्या में अच्छे लड़के कितनी मुश्किल से मिलते हैं वो इतने पैसे वाले हैं कि उनसे शादी करके मेरी जिंदगी सुधर सकती है और मेरी ही क्यों, उनके पास इतनी दौलत है कि उनकी बीवी बनने के बाद मैं आपको भी इस नर्क से निकाल सकती हूँ सही कहा तुने, इस दुन्या में अच्छे लड़के बड़ी मुश्किल से मिलते हैं हाँ, और ये भी सच है कि हर पैसे वाला आयाश और फरे भी नहीं होता कुछ लोग सच्चे प्यार के लिए अपना घर बार, पैसे दौलत सब कुछ छोड़ देते हैं ऐसा प्यार, और ऐसी जिन्दगी किस काम की, जिसमें पैसो और एशो आराम ना हो मैंने बचपन से गरीबी देखी है, ये मत करो, वहां मत जाओ, क्योंकि पैसे नहीं है उफ, अब बस, मैं अब और ये नरग जैसी जिन्दगी नहीं जी सकती चुप हो जा पायल, तू जिसे नरग बता रही है, वो मेरे लिए स्वर्ग से भी बढ़कर है, समझी तो आपको ही मुबारक हो ये स्वर्ग, मेरे लिए तो ऐसे जीने से बैतर है, मर जाना और ममी, आप तो बस रहने दो, आप क्या जानो कि आखिर पैसे की ताकत क्या होती है, आप खुद तो गरीबी में ही पैदा हुई, गरीब से ही शादी की और अब गरीबी में ही मर जाना चाहती हो पायल की ये बत्तमीजी उसके पापा अजैसे बरदाश नहीं हुई, और उन्होंने आगे बढ़कर पायल के गाल पर एक जोरदार तमाचा जड़ दिया, और फिर उसे जबरदस्ती अपने साथ लेकर घर से बाहर गए कुछी देर में उनका स्कूटर एक आलिशान बंगले के बाहर आकर रुखा पापा, ये कहां लेकर आए हैं मुझे, और क्यों? तुझे दिखाने की, तो अपनी जिस मम्मी को बेज़द कर रही थी कुछ देर पहले, आखिर उसके असली उकाद क्या है अजय को देखते ही उस बंगले के बाहर खड़े गार्ड ने उसे सलाम किया, फिर अजय पायल को लेकर अंदर गया वो बंगला बहुत ही बड़ा था, और वहाँ लाइन से कई लगजरी गाड़िया खड़ी थी, तब ही वहाँ एक रौबदार बुजर्गाय, अजय ने उनके पैर चुए और फिर पिताजी, आपने सच ही कहा था, मैं आज वाकए अपने गरीबी से हार गया, और मुझे मेरी इस हार का हैसास कराने वाली मेरी खुद की बेटी है, आपने ठीक ही कहा था, कि मैं चाहे जो कर लूँ, लेकिन एक दिन हार मानकर आपकी चोखट पर जरूर आउंगा, तो लीज पायल हैरानी से सब कुछ देख रही थी, दरसल वो बुजर्ग शक्स, शेहर के सबसे अमीर आदमी थे, और उनका नाम सेट वीरभद्र था, जोती उनकी एक लौती बेटी थी जो अपनी जवानी में अजय से प्यार कर बैटी थी, अजय शुरू से ही गरीब था, तो जोती उनके पास वापस लोटाएगी, लेकिन ऐसा नहीं हुआ, जोती अपने पती के साथ बसाए, अपने छोटे से संसार में सुखी थी, लेकिन अब इतने सालों बाद जब पायल की खाते रजय हारता दिखा, तो सेट वीरभद्र ने उससे कहा, नहीं बेटा, आरे तुम नहीं, बलकि हारा तो मैं हूँ, मेरा घमंड चूर चूर हो चुका है, मैं ही अपनी बेटी की बात को समझ नहीं सका, कि खुश रहने के लिए पैसों से ज्यादा अपनों का साथ जरूरी है, वो अपने जो हर हाल में आपको अपनाएं, आपके हर स तो समझ में आता है कि वाकई कितना गरीब हूँ मैं और अब तक सिर्फ पैसों के पीछे ही भाग रहे थी, जिन्हें उसकी मा ने सालों पहले अपने सच्चे प्यार के लिए ठुकरा दिया थी Best Buddies Best Buddies